yeti हमेशा से ही इंसानों में चर्चा का टॉपिक रहा है। हमेशा कुछ लोग कहते हैं कि वो मौजूद है और कुछ कहते हैं वो मौजूद नहीं है। पर तिब्बत और नेपाल के लोगों को पूरा ही यकीन है कि हिमालय के पहाड़ों में रहने वाला yeti यहाँ कई सौ सालों से मौजूद है। yeti के पैरों के निशान का तब पता चला जब 1925 में एक यूनानी फोटोग्राफर एन ए टोम्पाजी ने वो पिक क्लिक की थी। वो जियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में काम करते थे। उन्होंने बताया कि एक बहुत बड़ा जीव था जो उनसे हजारों फीट दूर था, मगर देखा जा सकता था। और फिर उन्होंने जब थोड़ा और आगे जाने की कोशिश की तो उन्हें एक बहुत बड़े पैरों के निशान वहीं पास में दिखाई दिए। लेकिन अभी तक yeti का रहस्य सुलझ नहीं पाया है। ब्रिटिश साइंटिस्ट तो ये मानते हैं कि वो कोई जानवर नहीं है, बल्कि वो एक इंसान ही है जो पूरी तरह विकसित नहीं हुआ। एक बार साइंटिस्ट ने दो जानवरों का डीएनए कलेक्ट किया। पहला लद्दाख से लिया, जहां 40 साल पहले एक शिकारी ने एक जानवर को मार गिराया था, और दूसरा सैंपल था भूटान से, जहां से बांस के जंगल के पास से कुछ बालों का झुंड मिला और बाद में उसे डीएनए के लिए भेजा गया, जिसमें यह पता चला कि काफी साल पहले एक भूरे बाल वाले भालू जैसे जानवर की प्रजाति एग्जिस्ट करती थी। यानी उनका मानना था कि हाँ, पहले एक ऐसा जानवर रहता था जिसके भूरे बाल थे और हो सकता है कि उसका कद काफी बड़ा भी हो। अब भाई yeti का जन्म हुआ कैसे? तो एक्चुअल में श्रीनमो जो बुद्धिस्ट देवी की अवतार थी और चेनरेजिग जो बुद्धिस्ट देवता के अवतार थे, तो जो चेनरेजिग थे उनकी बॉडी कुछ कुछ बंदर के जैसी थी, यानी उनकी बॉडी पर बाल थे। और फिर इनकी जब शादी हुई तो इनके छह बच्चे पैदा हुए। अब ये इंसान भी थे और ये जानवर जैसे भी, यानी इनके शरीर पर काफी बाल थे और इनका कद काफी लंबा था। अब इन्हीं बच्चों से अलग-अलग ग्रुप बनते गए और इनकी संख्या बढ़ने लगी। जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा इनकी बॉडी बंदर की शेप से हटकर इंसान के जैसे होने लगी और इन्हीं लोगों को हम तिब्बत के लोग कहते हैं। तिब्बतन लोगों का यही मानना है कि उनके कुछ ऐसे पूर्वज भी थे जो इंसान के जैसे नहीं बन पाए और उनकी बॉडी वैसे ही जानवर जैसी रही, जिन्हें हम आज yeti के नाम से जानते हैं। और फिर है कि yeti का जिक्र लोगों के सामने कैसे आया? तो 1951 में एक पहाड़ चढ़ने वाले शख्स ने जब पिक क्लिक की और न्यूज़पेपर में आर्टिकल को सेंड किया तो वहां से और फिर धीरे-धीरे बाकी लोगों के yeti को ढूंढने पर निकलने वाले मिशन से yeti का नाम लोगों के सामने आता चला गया। और वहां से पूरी दुनिया में यह चर्चा होने लगा कि हिमालय के पर्वतों में एक बड़ा विशाल जानवर रहता है। अब सवाल यह है कि yeti अगर है तो वो अभी तक पकड़ा क्यों नहीं गया, यानी उसकी बिल्कुल रियल तस्वीर हमारे सामने क्यों नहीं आ पाई? तो इसके दो रीजन हो सकते हैं। या तो yeti सच में एग्जिस्ट ही नहीं करते, यानी उनका कोई नामो निशान अब नहीं है। हाँ, पहले वो जरूर हो सकते थे, क्योंकि पहले तो बहुत सारे विशाल जानवरों का होना हम इतिहास में भी पढ़ते आ रहे हैं, जैसे डायनासोर थे, या हमारे पुराणों में भी कई राक्षसों की लंबाई बहुत बड़ी बताई गई है, पर वक्त के साथ वो सब लुप्त होते चले गए और अब हमें वो देखने को नहीं मिलते। और दूसरा रीजन है उनकी आबादी का बहुत ही कम होना, यानी एक तो वो बिल्कुल ऐसी जगह रहते हैं जहां आम इंसान का रहना नामुमकिन सी बात है, जहां इंसान ज्यादा दिन रहे तो वो ठंड से ही मर जाए। और फिर उनकी आबादी भी इतनी नहीं है कि उन्हें हर कुछ मिनट में देखा जा सके, इसलिए भी शायद उन्हें अभी तक पकड़ा या देखा नहीं जा सका।
और फिर बात आती है कि हमें yeti पर यकीन करना चाहिए या नहीं। तो मैं ये मानता हूं कि कोई प्रूफ का ना होना ये नहीं दिखाता कि वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि हम सब भी जानते हैं कि धरती की बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं की गई है। ऐसे गहरे समुद्र हैं जिनके डीप अंदर तक कोई नहीं पहुंच पाया। ऐसे ही हम एलियंस को सोचते हैं कि वो होंगे या नहीं, तो यहाँ भी हम जानते हैं कि ब्रह्मांड कोई एक चम्मच जितना छोटा नहीं है, बल्कि वो हम हैं जो एक चींटी से भी छोटे हैं। ब्रह्मांड इतना बड़ा है। तो अगर हम यहाँ बैठकर आपस में बात करके इस टॉपिक को सोच सकते हैं तो जाहिर है ऐसे और भी प्लेनेट और भी लोग होंगे जो ऐसा कुछ सोच रहे होंगे। ठीक ऐसे ही yeti को हम ऐसा सोच सकते हैं कि अगर हमने नहीं देखा तो ज़रूरी नहीं कि वो नहीं होगा, पर अगर वो कभी सामने नहीं आता तो कुछ कुछ सबूत हमारे पास तो है ज़रूर कि वो पहले एग्जिस्ट करता था। पर अगर उसके होने के आगे भी सबूत मिलते हैं तो हो सकता है कि फ्यूचर में हमें उसकी रियल तस्वीर देखने को भी मिले, जिससे अपने आप ही ये पता चल जाएगा कि हाँ, वो भी हमारी तरह इस प्लेनेट का हिस्सा है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो ताकि मैं ऐसी ही और भी वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहूं। आपके चैनल से जुड़ने से मुझे भी हौसला मिलता है आपके लिए नई नई वीडियोस लेकर आने का, तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट ज़रूर करो। तो अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।